MCC ने NEET 15 percent all India quota, deemed central university, AIIMS, JIPMER, ESIC और एएफएमसी के रजिस्ट्रेशन के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है counseling के लिए। तो शेड्यूल इस प्रकार से है। फर्स्ट राउंड counseling के लिए जो रजिस्ट्रेशन होने हैं वो 27 अक्टूबर से सेकेंड नवंबर 2020 तक होने हैं। इसके बाद में जो चॉइस फिलिंग और लॉकिंग का टाइम है वो सेकेंड नवंबर तक है और प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट होगा थर्ड और फोर्थ नवंबर 2020। रिजल्ट आ जाएगा फिफ्थ नवंबर 2020 को। इसके बाद में जो रिपोर्टिंग टाइम होगा सिक्स नवंबर से लेके ट्वेल्थ नवंबर तक होगा। इसके बाद सेकंड राउंड का एटीन्थ नवंबर से 22 नवंबर 2020 तक रजिस्ट्रेशन रहेगा और इसके बाद में जो फर्स्ट राउंड का, सॉरी सेकंड राउंड का चॉइस फिल होगा वो नाइनटीन्थ नवंबर से 22 नवंबर 2020 तक रहेगा। इसका सेकंड राउंड का प्रोसेसिंग सीट अलॉटमेंट 23 और 24 नवंबर को होगा। रिजल्ट 25 नवंबर 2020 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग डेट होगी 26 नवंबर से सेकेंड दिसंबर 2020 तक। इसके बाद में जो वैकेंट सीट रहेंगी वो ट्रांसफर कर दी जाएगी कंसर्न स्टेट को। उसके बाद जो मॉपअप राउंड होगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए, डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए, ईएसआईसी के लिए, एम्स एंड जिपमर के लिए होगा, वो उनके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे टेंथ दिसंबर से फोर्टीन दिसंबर 2020 से। इसके बाद में जो इनका लॉकिंग होगा वो चॉइस फिलिंग का वो इलेवेंथ दिसंबर से फोर्टीन दिसंबर 2020 तक होगा। प्रोसेसिंग होगा 15 से 16 दिसंबर और रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा सेवनटीन दिसंबर 2020 को। रिपोर्टिंग टाइम होगा 18 दिसंबर 2020 से 24 दिसंबर 2020 तक। इसके बाद में जो वैकेंट सीटें रहेंगी वो vacant seat deemed university, central university, ESIC को स्टे वैकेंसी राउंड के लिए 28 से 21 दिसंबर 2020 तक ट्रांसफर कर दी जाएंगी। तो दोस्तों ये MCC का शेड्यूल है, बाकी अपडेट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।